नमस्कार दोस्तों, मैं पायल आप सभी का स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर।
आइए दोस्तों, आज हम लोग बनाते हैं झारखंड का फेमस डिश जो है चावल का chilka. इसके लिए हमें अरवा चावल चाहिए। इसे हमें पानी में डालकर धो लेना पड़ता है दो से तीन बार। तो मैं यहाँ पे तीन कप अरवा चावल ले रही हूँ। अगर आप मोटा चावल ले रहे हैं तो ले सकते हैं, उसे थोड़ी ज़्यादा देर के लिए आपको भिगो कर रखना पड़ेगा। तो मैंने इसे तीन बार धोने के बाद आठ घंटे के लिए भिगोने के लिए रख दिया। अब आठ घंटे के बाद मैं इसे पानी से निकाल कर मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। अगर आपका चावल ज़्यादा है तो आप दो से तीन बार में इसे पीसिए, एक ही बार में सारा मत डालिए। और वो जो चावल भिगोया हुआ पानी था उसे ही थोड़ा सा डालकर इसे पीस लेना है। तो बिल्कुल महीन इसे पीसना है और पीसने के बाद मैंने इसे ट्रांसफ़र कर दिया है एक बर्तन में। और अब मैं इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड कर रही हूँ। तो पहले थोड़ा ही ऐड कर रही हूँ, एक गिलास जैसा। और अभी मैं इसमें गोटा जीरा डाल रही हूँ एक चम्मच और आधा चम्मच नमक। नमक थोड़ा कम क्योंकि chilka बनने के बाद नमक जो है ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि ये बिल्कुल पानी से ही बनेगा तो सूख जाएगा, इसलिए नमक आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। तो चलिए हमारा जो मिक्सचर है वो तैयार हो गया है। तो मैंने लगभग दो ग्लास पानी डाला और अब मैं नॉन स्टिक तवे का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो आ, लोहे का तवा भी यूज़ कर सकते हैं, लोहे के तवे पे भी बहुत अच्छा बनता है ये, नॉन स्टिक में थोड़ा आसान होता है। तो मैंने इसे थोड़ा ग्रीस कर लिया ऑयल से और फिर एक चट्टू जैसा बैटर लेके इसमें फैला देना है। तो ट्रेडिशनली जो है इसे हाथ से ही डाला जाता था बैटर को, तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत आती है, ऐसा लगता है जिसे बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस है उसे दिक्कत नहीं आएगी और जिसे प्रैक्टिस नहीं है वो इस तरह से नॉन स्टिक पे बनाए और चट्टू का इस्तेमाल कर ले तो आसानी से बन जाएगा। तो दोस्तों ये एक मिनट में ही तैयार हो गया है। एक मिनट के बाद ही इसे निकाल लेना है। तो दूसरा chilka बनाने के लिए पहले हम गीले कपड़े से इसे पोंछ लेते हैं और उसके बाद फिर से एक चट्टू जैसा बैटर डालते हैं और फिर लो फ्लेम पर इसे पकाते हैं एक मिनट के लिए। तो इसे हम चेक कैसे करते हैं पका है कि नहीं, देखिए स्पैचुला को आप इसे इसके ऊपर इस तरह से सहलाइएगा तो बैटर जो है ज़रा भी चिपकेगा नहीं या फिर चिट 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 जैसा नहीं लगेगा, स्टिकी नहीं होगा। तो आप इसे निकाल लीजिएगा। तो एक मिनट काफ़ी होता है इसे पकाने के लिए। तो इसे दूसरे साइड पकाने की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो हमारे सारे छिलके तैयार हो गए हैं और मैं इसे सर्व कर रही हूँ आलू के छोकवा सब्ज़ी के साथ। ये बहुत ही फेमस डिश होता है। तो देखिए एक मैं आपको खोल कर दिखा रही हूँ chilka कितना जालीदार बना और कितना पतला बना। ये बहुत ही हल्का नाश्ता कहिए या डिनर कहिए, आप कभी भी खा सकते हैं। तो आप इसे बनाइए, ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपका chilka कैसा बना और कैसा लगा आपको ये वीडियो।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ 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 लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए healthy life and beautiful life. Bye bye.